नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल NewsMarkets24 में। आज की जो बड़ी खबर आ रही है वो है प्याज से। भारत सरकार ने एक अहम निर्णय किया है जिससे प्याज के निर्यात पर लगाए गए प्रतिबंधों को हटा दिया गया है। इस निर्णय के अनुसार बांग्लादेश, मॉरिशस, बहरीन और भूटान को अब प्याज की निर्यात की अनुमति दी जाएगी। यह फैसला सितंबर 2019 में लगाए गए प्रतिबंधों को समाप्त करता है जो उकेरी गई थी तथा बाजार में प्याज की कीमतों पर अंकुश लगाने का एक प्रयास था। खबर में आगे बढ़े इससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले जिससे आपको इसी तरह की खबर मिलती रहे। खबर में आगे बढ़ते हैं, पूरी न्यूज़ के लिए हमारे साथ अंत तक बने रहे। इस निर्णय का मुख्य उद्देश्य घरेलू बाजार में प्याज की कमी को पूरा करने, उपज की कीमतों को स्थिर करने और किसानों को नए बाजारों तक पहुंचने का माध्यम बनाना है। इससे किसानों को नई आपूर्ति लाने का मौका मिलेगा, जिससे उनकी आर्थिक स्थिति में सुधार हो सकता है। प्याज के निर्यात में हुई इस बदलाव से यह अपेक्षा की जा रही है कि उत्पादक राज्यों के किसानों को नए और विपणी अवसर मिलेंगे जो उनकी आर्थिक स्थिति में सुधार करेंगे। प्रतिबंध हटाने का यह निर्णय सरकार के व्यापक दृष्टिकोण और सामाजिक उद्देश्यों को प्रकट करता है। इससे देश के साथी देशों के साथ व्यापारिक संबंधों में मजबूती आएगी, जिससे उन्हें विभिन्न क्षेत्रों में लाभ होगा। यह निर्णय बीते कुछ सालों में बढ़ती हुई प्याज की कीमतों और आपूर्ति की कमी को सुधारने के लिए सरकार के प्रयासों का एक प्रमुख परिणाम है। इसके साथ ही बांग्लादेश, मॉरिशस, बहरीन और भूटान को प्याज के निर्यात में भारतीय उत्पादकों के साथ व्यापार करने का अवसर मिलेगा, जिससे इन देशों के लोगों को भी लाभ होगा। यह निर्णय व्यापार और सहयोग के क्षेत्र में और भी मजबूती का संकेत करता है और दोनों देशों के बीच साथीपन को बढ़ावा देगा। आज की खबर में सिर्फ इतना ही। इसी तरह के न्यूज़ जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और NewsMarkets24 देखते रहें।